Hello friends, welcome my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 देखेंगे, जो कि आपके सभी आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप वीडियो पूरे एंड तक देखते रहिए। और देखिए, अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा 3 मई 2020 को होनी थी, लेकिन कोरोना महामारी के कारण इसे टालना पड़ा था। अब 22 मार्च 2021 को सड़सठवें National Film Awards यानी कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के सड़सठवें समारोह का आयोजन दिल्ली में नेशनल मीडिया सेंटर में किया गया था। तो देखिए, 2021 में ये जो सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए गए हैं तो ये मई 2020 में दिए जाने थे, लेकिन कोरोना महामारी के कारण नहीं दिए गए। अभी ये 22 मार्च 2021 को दिए गए। कौन से नंबर के थे? तो सड़सठवें नंबर के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार हैं, याद रखना है। और देखिए, इस बार फीचर फिल्म श्रेणी में चार सौ इकसठ फिल्में थीं और गैर फीचर फिल्म श्रेणी में 220 फिल्में शामिल की गई थीं। अब देखिए, यहाँ पर हम सीधे क्वेश्चन पर आते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? तो देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौवन में। तो इसका आंसर ऑप्शन भी हो जाएगा, उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की शुरुआत की गई थी। अब देखिए, मैं आपको इसके बारे में बता दूं, जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार हैं तो ये भारत में चलचित्र यानी कि सिनेमा में दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। देखिए, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार तीन खंडों में प्रदान किए जाते हैं, फीचर फिल्म, गैर फीचर फिल्म और सिनेमा पर श्रेष्ठ लेखन के लिए, याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में बेस्ट हिंदी फीचर फिल्म का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए, 2021 में जो सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिए गए हैं तो इनमें बेस्ट हिंदी फीचर फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? तो छिछोरे फिल्म को दिया गया। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, छिछोरे फिल्म को, याद रखना है। और आप सभी जानते हैं छिछोरे फिल्म किसकी थी, इसमें मुख्य अभिनेता कौन थे? तो सुशांत सिंह राजपूत थे, जिनका निधन हो चुका है। अब देखिए, आपको ये भी याद रखना है कि छिछोरे फिल्म के डायरेक्टर यानी कि निर्देशक कौन है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इस फिल्म के निर्देशक हैं नितेश तिवारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में बेस्ट एक्टर यानी कि बेस्ट अभिनेता का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए, 2021 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में जो बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया है, यह दो अभिनेताओं को दिया गया। कौन कौन है? तो मनोज बाजपेयी हैं, जिन्हें फिल्म भोंसले के लिए दिया गया, और दूसरे हैं धनुष, इन्हें फिल्म असुरन के लिए दिया गया। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ए एवं बी दोनों। तो आपको इन दोनों के नाम याद रखने हैं। इन दोनों को संयुक्त रूप से 2021 में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में बेस्ट एक्ट्रेस यानी कि बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए बात करें 2021 के राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसे दिया गया, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा कंगना रनौत को। कंगना रनौत को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया। अब देखिए इन्हें दो फिल्मों के लिए यह अवार्ड दिया गया है, मणिकर्णिका के लिए और पंगा फिल्म के लिए, तो याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड किसे मिला? अब देखिए बात करें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड किसे दिया गया, तो ये दिया गया विजय सेतुपति को। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विजय सेतुपति को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड दिया गया। इन्हें फिल्म सुपर डिलक्स के लिए दिया गया है, याद रखना है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने स्टडी ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पल्लवी जोशी को। तो देखिए पल्लवी जोशी को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 यानी कि सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस यानी कि बेस्ट सपोर्टिंग अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया। किस फिल्म के लिए दिया गया? द ताशकंद फाइल्स के लिए दिया गया, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड दिया गया सावनी रविंद्र को। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सावनी रविंद्र को। अब देखिए इन्हें किस लिए दिया गया, तो जो मराठी फिल्म थी बारदो, तो उसके गाने राण पेटाले के लिए इन्हें बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड दिया गया, याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे दिया गया? अब देखिए बात करें कि सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे दिया गया, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा बी प्राक को। बी प्राक को फिल्म केसरी में जो गाना था तेरी मिट्टी, तो इसके लिए सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट मेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड दिया गया, याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में बेस्ट डायरेक्शन यानी कि जो डायरेक्टर का अवार्ड है यह है किसे दिया गया? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा संजय पूरण सिंह चौहान को। संजय पूरण सिंह चौहान को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट डायरेक्टर यानी कि निर्देशक का अवार्ड दिया गया, याद रखना है। इन्हें किस फिल्म के लिए दिया गया? तो बहत्तर हूरे के लिए दिया गया है, याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में जो मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड है ये किस राज्य को दिया गया? तो ये दिया गया सिक्किम राज्य को। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सिक्किम राज्य को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड दिया गया है, याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में जो और अन्य अवार्ड दिए गए हैं, जैसे कि बेस्ट फिल्म क्रिटिक्स यानी कि समीक्षक का अवार्ड किसे दिया गया? तो सोहिनी चट्टोपाध्याय को दिया गया। बेस्ट स्क्रीन प्ले यानी कि डायलॉग राइटर का अवार्ड दिया गया विवेक रंजन अग्निहोत्री को। किस फिल्म के लिए? तो ताशकंद फाइल के लिए दिया गया। इसके अलावा बेस्ट एडिटिंग का अवार्ड जर्सी फिल्म को लिए दिया गया, जो कि तेलुगु फिल्म थी। बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड दिया गया फिल्म जल्ली कट्टू को। बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? तो वाइल्ड कर्नाटक को दिया गया। इसके अलावा बेस्ट चिल्ड्रन फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? तो फिल्म कस्तूरी को दिया गया है। बेस्ट बायोग्राफिकल फिल्म का अवार्ड दिया गया एलिफेंट टू रिमेंबर को, याद रखना है। और देखिए बात करें बेस्ट तेलुगु फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? तो जर्सी फिल्म को दिया गया है। बेस्ट तमिल फिल्म का अवार्ड दिया गया असुरन को। और बेस्ट मराठी फिल्म का अवार्ड दिया गया मरा बारदो फिल्म को। इसके अलावा सर्वश्रेष्ठ कन्नड़ फिल्म का अवार्ड दिया गया अक्षी फिल्म को। देखिए मैं आपको बता दूं, जो मैंने आपको शुरुआत में 10 क्वेश्चन कराए थे तो वे तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, तो इसलिए आप उन क्वेश्चन को तो ज़रूर याद रखिएगा। अब जो मैं आपको ये बता रहा हूँ तो ये ज़्यादातर एग्जाम में नहीं पूछे जाते हैं, फिर भी आप इन्हें देख लीजिए। और देखिए सर्वश्रेष्ठ मणिपुरी फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया? तो इजी कोना फिल्म को दिया गया। बेस्ट ओडिया फिल्म का अवार्ड दिया गया साला बुधर बाडला को। और सर्वश्रेष्ठ पंजाबी फिल्म का अवार्ड दिया गया रब द रेडियो 2 को। आगे देखते हैं बेस्ट बंगाली फिल्म, तो देखिए बेस्ट बंगाली फिल्म का अवार्ड मिला गुमनामी फिल्म को। इसके अलावा बेस्ट हरियाणवी फिल्म का अवार्ड दिया गया छोरिया छोरों से कम नहीं होती। बात करें बेस्ट छत्तीसगढ़ी फिल्म का, तो ये अवार्ड दिया गया भुलान थे माजे फिल्म को। स्पेशल जूरी अवार्ड दिया गया स्मॉल स्केल सोसाइटीज फिल्म को, जो कि इंग्लिश फिल्म थी। बेस्ट एनिमेशन फिल्म का अवार्ड दिया गया राधा फिल्म को, जो कि म्यूजिकल फिल्म थी। और बेस्ट इन्वेस्टिगेटिव फिल्म का अवार्ड दिया गया जक्काल फिल्म को। और देखिए इसके अलावा मैं आपको आगे बता दूं कि सिनेमा पर सबसे अच्छी किताब का जो अवार्ड दिया गया है संजय सूरी द्वारा लिखित किताब है जिसका नाम है a Gandhiwadi affair India's curious portrayal in love in cinema. तो इस, इस किताब को सिनेमा पर सबसे अच्छी किताब का अवार्ड दिया गया है, याद रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है।
तो आज का क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों इसका आंसर आपको नीचे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना है। और मैं आपको बता दूं, मैंने पहले से ही ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का एक पूरा वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप उसे चैनल में जाकर देख सकते हैं। और इसी के साथ देखिए 2021 के जो Important topic हैं तो उनका वीडियो भी, उनकी प्लेलिस्ट अलग बनी हुई है, तो आप उन्हें भी चैनल में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।